हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल होम ब्यूटी और क्राफ टिप्स अभी तक चैनल सस्क्राइब ने किया है तो जली से मेरा चैनल सस्क्राइब कर ले और वीडियो अगर पसंद है तो वन लाइक जरूर कीजेगा तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रें सबसे पहले हमें निशान लगा लेना है और यहां से यह जो फोल्ड वाला पार्ट है उसको कट कर लेना है और जितना बड़ा हमें कि बनाना है उस हिसाब से हम कपड़ा लेंगे तो मैंने यहां से इतनी इसकी लंबाई कट की है आपको और ज्यादा भी कर सकते हैं तो इसको मैं कट कर लूँगे यह दिखिए ऐसे और इस तरीके से हमने दूसरा वाला पार्ट भी कट कर लिया है दूसरे बनाना है सश्वश्वार से यह देखिए इस तरीके से और अब हम में यह वाली जो सिलाई है इसको खोल देना है यह यहां से 1 साइट से यह देखिए ऐसे इसकी धुरमित से कटिंग कर लें तो यह अपने आप खुल जाएगी और इस तरीके से कट कर भी सकते हैं या तो फिर आप ऐसे ही खोल सकते हैं तो यह मैंने एक पार्ट इसका खोल दिया है इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी आप खोल लें यह देखिए ऐसे दूसरा वाला पार्ट भी मैंने खोल दिया है और दोनों को इस तरीके से रखा है और अब हमें नीचे वाला पार्ट उपर रखना है और उपर वाला पार्ट नीचे करना है इस तरीके से और यहाँ से हमें नीचान लगाना है और हमें नेक की और शुल्डर की कटिंग करनी है यह देखिए इस तरीके से पहले हम अच्छे से नीचान लगा लें जितना बड़ा आपको शुल्डर और नेक रखना है उसे इसाब से और इसको फिर सलकर शेप में कट कर ले यह देखिए इस तरीके से हमने शुल्डर और नेक कर लेकाई आपको शुल्डर का ले पकाते हैं यह देखिए इस तरीके से हम की कटिंग कर लिए और अब हमें नीजी का भी थोड़ा सा सर्कुलर शेप में लाना है तो इस तरीके से निशान लगा कर हम इसकी भी कटिंग कर ले कि पहले हम हाफ करके इसको कट करेंगे और फिर इसको ओपन करके इसकी कटिंग करेंगे इस तरीके से निशान लगा कर अब हम इसकी आप चाहें तो इस तरीके से भी डिजाइन रख सकते हैं या तो फिर आप बिल्कुल सर्कुलर्ट शिप में भी इसको कर सकते हैं तो इस तरीके से मैंने कटिंग कर ली है और यह टॉप की कटिंग मैंने यहां पर कर ली है और अब मैं इसको परलट दूँगी तो एक हमारी जो डिजाइन सिलाई है वो उपर आ गई है और इस तरीके से अब हमें कैप लेना है और कैप की मदद से हमें इस तरीके से सरकल दिखा रही हूं और जितनी दूरी पर हमने यह बनाया है उतनी दूरी पर फिर हमें दूसरा भी बनाना है यहां पर मैंने चार इंच की दूरी पर बनाया है यहां पर निशान लगा लूँगी और फिर से हम यहां पर एक सरकल बनाएंगे कि द्यान रखे प्रेंट्स की हम कपड़ा उल्टा करके निशान लगाएं यह देखिए इस तरी के से और फिर हमें इसकी मिजर्मेंट करना है और फिर कि पिर से हमें कैप की मदद से इस पर निशान लगाना है यह देखिए इस तरीके से और मैंने यहाँ पर निशान लगा लिया एक साइड और मैंने अब दोनों साइड में भी इसी तरीके से निशान लगा लिया है और अब हमने यह जो निशान लगाया उसकी कटिंग करेंगे तो कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके का टॉप का हमारा लुका आएगा ये देखी इस तरीके से और फ्रेंट्स अब हमें करना क्या है इसमें मैंने आपे अगरबती का यूज किया है जिसकी मदद से हम इसके धागे को थोड़ा थोड़ा इस तरीके से जला देंगे ताकि इसके धागे नहीं निकले और इस तरीके से जब हम कड़ाई भी करते हैं तो इसी तरीके से अगरबती के यूज से धागे को सही करते हैं तो यह बहुत ही अच्छी ट्रीक है दागा ना निकलने की और इस तरीके से आसानी से आप कोने से भी दागे को निकलने से बचा सकते हैं तो इस तरीके से सारे सरकल में इस तरीके से लगा दे थोड़ा थोड़ा ध्यान से करें फ्रेंड्स और अब मैंने सारे सरकल में ऐसे ही दागे को अंदर कर दिया है और अब हमें एक रेट कलर की पटी ली है जिसको हम इसके अंदर रखेंगे सरकल के और जब हम इसको पल्टेंगे तो इस तरीके का लुक हमारा टॉप का आएगा ये देखिए अंदर से red color का और उपर से हमारा cream color का तो इस पट्टी को हमें सिल देना है और दोनों साइड हमें पट्टिया सिल लिए है ये देखिए इस तरीके से और अब हमें इसमें last अड़ करना है क्योंकि हमारी सिलाई यहां पर लगी हुई है तो इस पर हम last लगा देंगे और neck के लिए हम यहां पर red color की piping लगाएंगे इस तरीके से और अस तीन पर भी हम red color की piping लगाएंगे यहां पर यहां पर जिधिए इस तरीके से और जो हमारा पीछे वाला बैक साइड एं उसको हमने ऐसे ही fold कर दिया एक इदेखिए इस तरीके से और नीचे कभी पाट हमने इसी तरीके से पोल्ड कर लिया है तो मैंने यहां पर लेस्ट लगा लिया है और पट्टिया भी मैंने इसमें एड़ कर दी है कि अब हमें सबसे पहले इस के दूसरे वाले पार्ट को यहां पर रखना है इसके उपर उल्टा करके और पीर कंद्धों को हमें इस तरीके से स्टिचिंग कर लेनी है यह देखिए इसको अच्छे से हमें स्टिच कर देना है तो इस तरीके से प्रेंड्स हमने कंद्धा स्टिच कर दिया है और आप जितनी फिटिंग चाहे उस हिसाब से इसकी फिटिंग रख सकते हैं और पी सारा यहां स साइट से बंद कर सकते हैं दोनों कप्टे को यह देखिए यहां से मैंने सिलाई चला दिया है दोनों साइट से क्लोस कर दिया इसको और यहां का आगे वाला पार्ट भी मैंने इसी तरीके से मोड दिया है और गलेक पे और शोल्डर पे भी मैंने इस तरीके से पाइपिन लगा दी है तो फ्रेंट्स हमारा यह वाला टॉप बन कर रेडी हो गया है और यह देखने में बहुत ही सुन्दर लग रहा है तो इसको मैं आपको close से दिखाती हूँ कैमरे इसको सही से justify नहीं कर पा रहा है लेकिन यह बहुत ही प्यारा लग रहा है इस तरीके से आप कुछ unique तरीके की design बना कर अपने टॉप में इस तरीके से उसका look बदल सकती है तो फ्रेंड्स यह वाली अगर वीडियो पसंद आई हो तो वन लाइक जरूर कीजेगा और शोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजीगा अपने फ्रेंड्स के साथ और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो जन्वी से मेरा चैनल सस्क्राइब कर ले थैंक्स फो वाच्छिंग बाबाए झाल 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 झाल